Hello my YouTube family, कैसे हैं आप सब? I hope सब ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप अपने बालों को लंबा, काला, घना और मजबूत करना चाहते हैं तो ये रेमेडी बहुत ही खास है और इस रेमेडी को बनाना भी बहुत ही इजी है। अगर आपके बाल ज़रूरत से ज़्यादा झड़ रहे हैं या फिर बालों की ग्रोथ नहीं हो पा रहा है और आपके बाल बहुत ही कमज़ोर हैं तो ये रेमेडी आपके बालों को जड़ से स्ट्रॉन्ग बनाएगा, आपकी रुके हुए ग्रोथ को बढ़ाएगा, आपके हेयर को ग्रोथ कराने में मदद करेगा। ये जो रेमेडी है ना गाइस, ये बिल्कुल सिंपल है और बहुत ही नेचुरल है। इसको बनाना जितना इजी है, इससे यूज़ करना और भी इजी है। तो फ्रेंड्स, इसे अगर आप रेगुलरली मेरे बताए हुए तरीके से यूज़ करते हैं तो बहुत ही जल्दी आपके बालों से जुड़े सारे समस्या दूर हो जाएंगे। आपके सफ़ेद बाल से लेकर बालों के टूटना तक हर ये हर समस्या का एक सॉल्यूशन है। ये आपके बालों को जड़ से स्ट्रॉन्ग बनेगा, उसके साथ साथ आपके एक्सेस हेयर फॉल को भी रोकेगा। सो गाइस, इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले चाहिए हमें प्याज। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लिया हुआ है। आपको एक बड़ा साइज़ का प्याज लेना है जो कि वीडियो में आपको क्लियरली दिख रहा है। तो गाइस, इस प्याज को लेकर आपको क्या करना है, इसको छोटे-छोटे पीसेस में कट करना है। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक प्याज लिया हुआ है, एक ओनियन लिया हुआ है और इसकी पील को मैं आउट कर दूंगी, पील अप कर दूंगी, इसके छिलके को निकाल लूँगी। आपको भी ऐसा ही करना है, इसके छिलके को निकाल लेना है और निकालने के बाद इसको छोटे-छोटे पीसेस में काट लेना है, जैसे कि मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स, प्याज में मौजूद सल्फर बालों की जड़ों को पोषण देता है, जिससे बालों के विकास में मदद मिलती है। बालों की लंबाई बढ़ाने के लिए प्याज का रस बेहद ही उपयोगी है। प्याज में मौजूद एंटीबैक्टीरियल गुण के कारण ये गिरते बालों को रोकने, रेशे और सिर के संक्रमण को दूर करने में बहुत ही हेल्पफुल है। तो गाइस, जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ, आपको ऐसे छोटे-छोटे पीसेस में प्याज को काट लेना है। सो फ्रेंड्स, बालों की ग्रोथ बढ़ानी हो या फिर इन्हें घना बनाना हो, प्याज का रस बेहद ही फायदेमंद साबित होता है। आप इसके रस को किसी भी तेल के साथ बालों पर लगाकर ऐसे ही अगर मसाज करें तो आपको एक सप्ताह के अंदर अंतर दिखाई देगी, यानी कि डिफरेंस दिखाई देगा। सो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे प्याज को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। आपको बिल्कुल इसी साइज़ में कट करना है, इसे छोटा भी आप कट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट हम इसको क्या करेंगे, एक ब्लेंडर में डाल लेंगे। जैसे आप देख रहे हैं वीडियो में, इसको एक ब्लेंडर में डाल लेना है। और गाइस, यहाँ पे आपको वन ड्रॉप भी वाटर नहीं डालना है, आपको खाली ऐसे प्याज को पीस लेना है। और मैं आपको पीसने के बाद दिखाती हूँ। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे बिल्कुल आपको वाटर नहीं डालना है, वन ड्रॉप भी वाटर नहीं डालना है। आपको खाली प्याज को ऐसे पीस लेना है, जैसे मैंने यहाँ पे आपको पीस के दिखाया हुआ है। तो गाइस, आप देख सकते हैं पीस जाने के बाद इसका जो कलर है ये कैसे आया है। रेड ओनियन और भी हेल्पफुल होता है, जैसे मैंने यहाँ पे लिया हुआ था, जैसे आपने देखा। ऐसे ओनियन से रेड ओनियन और भी इफेक्टिव होता है, क्योंकि उसमें भरपूर मात्रा में सल्फर, सल्फर होता है। तो आप उसको पीसने के बाद इसका कलर देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसको एक बाउल में निकाल लेंगे, यानी कि इसको स्ट्रेन कर लेंगे।
आप किसी छन्नी की मदद से इसको आराम से स्ट्रेन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगी, इस सारे पिसे हुए प्याज को एक स्ट्रेनर में डाल दूँगी ताकि इसका जूस मैं अच्छे से निकाल पाऊँ। सो गाइस, मैं जब तक इसको स्ट्रेन करती हूँ तब तक अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो please subscribe to my channel और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि उसे प्रेस करने के बाद मैं जब भी ऐसे वीडियोस अपलोड करूँगी आप ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस का फ़ायदा उठा पाएंगे और उसे देख पाएंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे इसको स्ट्रेन कर रही हूँ। बालों को लंबा करना, घना करना, शाइनी बनाना हर किसी की चाहत होती है, बट होता यह है कि बहुत ज़्यादा पोल्यूशन और केयरलेस की वजह से हमारे बाल ज़रूरत से ज़्यादा झड़ने लगते हैं, हमारी hair growth रुक जाता है। बहुत इधर उधर की चीज़ें यूज़ करने से हमारी हेयर की जो पोर होते हैं वो ख़राब हो जाते हैं, जिससे कि हमारे बाल एक्सेस टूटने लगते हैं और बालों की ग्रोथ में बहुत ज़्यादा समस्या आ जाती है, जिससे हमारे हेयर फिर से ग्रो करने नहीं पाते, फिर से ग्रो नहीं हो पाता उनका। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे ओनियन का जूस जो है इसका कलर लाइट पर्पल कलर में आया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पे नेक्स्ट ऐड करेंगे हमारा दूसरा इंग्रेडिएंट जो कि है लेमन। आपको एक लेमन लेना है और उसको कट कर लेना है। कट करने के बाद इसका जो जूस है उसको हम डालेंगे। तो फ्रेंड्स, आप सबको पता है लेमन बहुत ही हेल्पफुल है हमारे हेयर के लिए, हमारे स्किन के लिए। ये क्या करता है ना, हमारी सर पे जो ईचिंग वगैरह होता है, जो ऋषि जैसी समस्या होते हैं उन सबको दूर करता है, ईचिंग प्रॉब्लम को दूर करता है। तो आपको क्या करना है, लेमन को, लेमन का वन चम्मच, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे एक चम्मच यहाँ पे लेमन का जूस आपको उस प्याज के रस में डाल लेना है। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे मैं आपको करके दिखा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, लेमन जूस को हम यहाँ पे डाल लेंगे प्याज के रस में और डालने के बाद इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं इसका जो लाइट पर्पल था ये बिल्कुल रेड टाइप के कलर में आ जाएगा। लेमन में ऐसे कुछ गुण होते हैं जो हमारी स्किन को भी लाइट करने में मदद करता है और हमारे हेयर, हेयर के ग्रोथ को बढ़ावा देने में भी मदद। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसका जो कलर है ये किस तरीके का निकला है। अब हम क्या करेंगे, लेमन के जूस को और अनियन के जूस को दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी थोड़ी देर इसको चलाने के बाद ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप सबको पता है लेमन, लेमन के अंदर बहुत सारे ऐसे गुण हो जो गुण होते हैं जो हमारे बालों के लिए, हमारे बालों की ग्रोथ के लिए, हमारी जो एक्सेस हेयर फॉल के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये हमारे बालों को एक्सेस झड़ने से रोकता है, हमारे बालों को सिल्की एंड शाइनी बनाने में हेल्प करता है। तो फ्रेंड्स, तीसरा इंग्रेडिएंट हम यहाँ पे ले रहे हैं कोकोनट का ऑयल। अगर आपके पास कोकोनट का ऑयल नहीं है तो आप किसी और ऑयल भी ले सकते हैं, लाइक आलमंड ऑयल या फिर हुआ कैस्टर ऑयल। इन तीनों में से आप किसी एक को भी ले सकते हैं। बेटर यही रहेगा कि आप कोकोनट ऑयल यूज़ करें, क्योंकि ये हर किसी के स्कैल्प को सूट करता है और इससे बाल की झड़ने की समस्या जो होते हैं वो थोड़ा कम जाते हैं। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे नारियल का तेल का यूज़ किया हुआ है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, हाफ चम्मच जितना नारियल तेल यूज़ करना है और इन तीनों को अच्छे से मिक्स करना है। नारियल का तेल, लेमन का जूस एंड ओनियन का जूस को, इन तीनों को अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है। मिक्स होने में थोड़ा सा ये टाइम लगेगा। तो आप देख सकते हैं गाइस, इन तीनों को मिक्स करने के बाद ये किस तरीके का निकला है।
सो गाइस, ये जो हमारा मैजिकल हेयर सीरम है ये बनके अब रेडी है। तो अब हम इसको लगाएंगे कैसे, लगाने के बाद इसको रखना कितना देर तक है, स्टोर होगा कि नहीं होगा, चलिए मैं आपको आगे बताती हूँ। तो गाइस आपको क्या करना है, इसको जब भी आप यूज़ करें आप एक कॉटन की हेल्प से यूज़ करिए, क्योंकि कॉटन की हेल्प हेल्प से यूज़ करेंगे तो और भी फ़ायदेमंद होगा और आपको इजी होगा। तो आपको क्या करना है, एक कॉटन को इसमें डिप कर लेना है और अपने हेयर के अंदर जो स्कैल्प होते हैं वहाँ पे आपको इसको ऐसे थोड़े थोड़े करके लगाना है, जैसे मैं यहाँ पे आपको करके दिखा रही हूँ। आपको क्या करना है, अपने हेयर स्कैल्प में अच्छे से इसको ऐसे लगाना है और हेयर स्कैल्प में लगाने के बाद आप पूरे हेयर लेंथ में इसको लगा लीजिए और लगाकर इसको मिनिमम एक घंटा छोड़ दीजिए और एक घंटे के बाद आप अपने रेगुलर शैम्पू से इसको वॉश कर सकते हैं। तो गाइस बेटर रिजल्ट के लिए आप इसको हफ्ते में दो से तीन बार यूज़ कर सकते हैं। इससे आपके बालों से जुड़ी सारी समस्याएं दूर होंगे। इसके रेगुलर यूज़ से आपके हेयर फिर से ग्रोथ होने लगेंगे, आपके जो टूटे हुए बाल हैं वो फिर से वापस आएंगे, यानी कि आपकी गंजे सर पे भी ये बाल उगाने का काम करेगा। ये जो पैक है ये मैजिकल पैक है। सो गाइस ये जो वीडियो है ये आप सबको पसंद आया हो और आपके लिए हेल्पफुल हो, अगर हेल्पफुल हो तो लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मैं फिर मिलती हूँ आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।